नमस्कार, दिन भर के अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर आपका स्वागत है। आज की सबसे बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है बांग्लादेश से, जहां पर बांग्लादेश में रहने वाली जो माइनॉरिटी पॉपुलेशन है या फिर कहें हिंदू पॉपुलेशन, जिनकी जनसंख्या करीब एक करोड़ के आसपास है, उनके साथ इस समय बहुत बड़े स्तर पर भेदभाव और अत्याचार हो रहा है। और आज से पहले ऐसी घटनाएं सिर्फ पाकिस्तान के अंदर देखी जाती थी, लेकिन बांग्लादेश बांग्लादेश से पहले एक समय पर पाकिस्तान ही हुआ करता था और आज भी वहाँ के कुछ परसेंट लोगों में वही मानसिकता है, इसीलिए इस तरीके का भेदभाव अब आपको बांग्लादेश के अंदर देखने को मिल रहा है। आज के इस वीडियो में बांग्लादेश से आ रहे कुछ विजुअल्स भी हम आपको दिखाने वाले हैं, तो उससे पहले ये वीडियो डिलीट हो, आप इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। इसी के साथ बांग्लादेश में माइनॉरिटीज को लेकर के जो हिंसा हो रही है, इस पर अमेरिका का भी रिएक्शन सामने आ चुका है। जहां इस समय भारत का फोकस है बांग्लादेश के ऊपर, वहीं दूसरी तरफ जम्मू एंड कश्मीर में आतंकियों ने अपनी घुसपैठ और ज्यादा तेज कर दी है। आज के इस वीडियो में जानते हैं देश दुनिया से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट खबरें जो आपके लिए जाननी बहुत जरूरी है, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। यदि आपको हमारी ये सीरीज पसंद आ रही है तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सबसे पहले आप इस वीडियो को देख सकते हैं जहां पर बांग्लादेश में रहने वाले जो माइनॉरिटीज हैं उनके साथ किस तरीके से अत्याचार किया जा रहा है। और ये तो सिर्फ एक वीडियो है, इंटरनेट पर आपको तमाम ऐसे वीडियोस देखने को मिल जाएंगे जहां पर माइनॉरिटीज और जो भारतीय वहां पर रह रहे हैं उनके साथ इस तरीके का अत्याचार शुरू हो चुका है। इसके पीछे एक बड़ा कारण बताया जा रहा है कि अभी भी शेख हसीना भारत के अंदर हैं और उनका भारत के प्रति तब प्रेम देख करके वहां के जो जिहादी ग्रुप हैं वो लगातार अराजकता को और ज्यादा बढ़ावा दे रहे हैं। साथ ही इसमें पाकिस्तान और कई आतंकी संगठनों का बड़ा हाथ बताया जा रहा है। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि बांग्लादेश लगभग चारों तरफ से भारत से घिरा हुआ है। आज भारत और बांग्लादेश के बीच में करीब चार हजार छियानवे किलोमीटर की लंबी जमीनी सीमा है। इसके अलावा जो कोस्टल एरिया है जिसे हम बे ऑफ बंगाल के नाम से जानते हैं, वहां पर भी बांग्लादेश और इंडियन नेवी मिलकर के समय समय पर कई एक्सरसाइज करते रहते हैं और इसी कारण से बांग्लादेश के अंदर होने वाली हर एक एक्टिविटी का असर भारत पर पड़ेगा। लेकिन हैरानी इस बात की है कि आज बांग्लादेश के अंदर जो माइनॉरिटीज के साथ हो रहा है इसको लेकर के देश में बहुत कम आवाज उठाई जा रही है। कुछ गिने चुने बड़े नेता हैं जिन्होंने एक करोड़ रहने वाली हिंदू पॉपुलेशन को लेकर के आवाज उठाई है, बाकी ज्यादातर लोग इस विषय पर चुप हैं। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए तो शेख हसीना अभी भारत के अंदर हैं, लेकिन जब तक ये भारत से बाहर नहीं जाती तब तक बांग्लादेश के अंदर होने वाली जो अराजकता है ये बढ़ती रहेगी, क्योंकि बांग्लादेश के अंदर रहने वाले लोगों को यही लगता है कि भारत इन्हें पनाह दे रहा है, जो कि एक तरीके की डिक्टेटर थी। और जब तक वो भारत के अंदर रहती हैं भारत के लिए बड़ा चैलेंज है, क्योंकि इनकी वजह से बांग्लादेश के अंदर माइनॉरिटीज पर लोग हावी हो रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ ये यूके जाने वाली थी, जहां से इनके वीजा को रिजेक्ट किया जा चुका है। इसके अलावा पश्चिमी देशों ने लगभग पूरी तरीके से इन्हें रिजेक्ट कर दिया है। तो क्या भारत में ही ये रुकने वाली हैं? और अगर इन्हें भारत के अंदर रोका जाता है तो भविष्य में बांग्लादेश की आने वाली मिलिट्री कंट्रोल या फिर कोई और गवर्नमेंट आती है उसके साथ भारत के बीच में नए विवाद हो सकते हैं। और अगर बांग्लादेश की एक्स पीएम शेख हसीना को हम अपने देश के अंदर नहीं रखते हैं और उन्हें किसी और देश के अंदर भेज देते हैं जहां पर उनकी सिक्योरिटी इंश्योर ना की जाए, तो ये भी भारत के लिए एक बड़ा चैलेंज होगा, क्योंकि शेख हसीना के भारत के साथ बहुत अच्छे संबंध थे। इन्होंने अपनी अर्थव्यवस्था को उस लेवल पर ले जाकर के खड़ा किया जहां पर पूरे एशिया में इनकी अर्थव्यवस्था को सबसे दमदार माना जा रहा था।
आज पाकिस्तान की हालत आप देख लीजिए और बांग्लादेश के हालात क्या हैं, सबके सामने हैं। इसी के साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता दें कि यदि बांग्लादेश के लोगों को लगता है कि वो भारतीयों के साथ इस तरीके का भेदभाव करेंगे तो उन्हें बहुत ज़्यादा फायदा होगा, तो शायद वो अभी इस गलतफहमी में है, क्योंकि भारत और बांग्लादेश के बीच में करीब 17 से 18 बिलियन यूएस डॉलर का बाईलेटरल ट्रेड किया जाता है, जिसमें भारत मेजॉरिटी बांग्लादेश को petroleum product, machinery, equipments, fertiliser, pharmaceuticals, iron, steel, agriculture और टेक्सटाइल एक्सपोर्ट करता है। वहीं बांग्लादेश से हमारा इंपोर्ट बहुत ही कम है और उसमें भी हम readymade garment, jute product, leather और फ्रोजन फूड इंपोर्ट कराते हैं। बांग्लादेश में रहने वाले जो भी संगठन इस बारे में सोच रहे हैं कि वो इस तरीके से करके अपना फायदा कर रहे हैं, तो शायद वो इस बात को अच्छे से नहीं जानते। जहाँ पर दूसरी अपडेट की बात की जाए तो आइए जानते हैं कि बांग्लादेश की मिलिट्री के पास आखिर वो कौन-कौन सी पावर है, वो कौन-कौन से हथियार हैं, जिससे अगर बांग्लादेश के अंदर मिलिट्री रूल आता है तो किस तरीके से ये भारत पर इंपैक्ट डालेगा। सबसे पहली चीज की दुनिया के 145 देशों के अंदर बांग्लादेश की जो मिलिट्री है उसकी रैंक करीब 37 यानी कि 37 है। तो इससे ये बात क्लियर होती है कि भविष्य में किसी भी तरीके की जंग भारत और बांग्लादेश के बीच में नहीं हो सकती है। लेकिन अगर बांग्लादेश को चीन और पाकिस्तान जैसे देशों का सपोर्ट मिल जाता है और ये इन्हें उकसाने की कोशिश करते हैं तो डेफिनेटली ये चिंताएं भारत के लिए बढ़ सकती हैं। जहां बांग्लादेश की तीनों सेनाओं को मिला लिया जाए तो इनके पास करीब 70 लाख के आसपास जवान हैं, जिनमें से सिर्फ एक लाख तिरसठ हजार ही एक्टिव हैं और उसमें से ही खासकर वायुसेना के पास करीब 17,400, थल सेना के पास 1.6 लाख और नौसेना के पास करीब 25,000 सैनिक हैं। वहीं इनकी वायुसेना के पास करीब 44 फाइटर जेट्स, जिनमें से 26 ऐसे हैं जो हमेशा हमले के लिए तैयार रहते हैं। इनकी एयरफोर्स के पास करीब 216 एयरक्राफ्ट हैं, 320 टैंक्स हैं, चार सौ सैंतीस आर्टिलरी और 71 रॉकेट लॉन्चर्स का जखीरा इनके पास मौजूद है। लेकिन इसमें भी ये सारे हथियार पूरी तरीके से एक्टिव नहीं है, जहां पर 300 टैंक्स में से सिर्फ 224 ही एक्टिव मोड पर तैनात किए जाते हैं। इसके अलावा बांग्लादेश की मिलिट्री के पास करीब 13,100 अलग अलग प्रकार की गाड़ियां हैं और इनमें से करीब 9,000 हमेशा एक्टिव मोड पर रहती हैं। वहीं नौसेना की बात की जाए तो उनके पास करीब 117 ऐसे हथियार हैं, जिनमें कई प्रकार के युद्धपोत, एयरक्राफ्ट कैरियर, हेलीकॉप्टर कैरियर या डिस्ट्रॉयर तो मौजूद नहीं है, लेकिन इसमें से 6 फ्रिगेट, कार्वेट और 2 पनडुब्बियां एक्टिवली इनके पास काम कर रही हैं और करीब 55 ऐसे पेट्रोल वेसल्स हैं जो समुद्र में इनके लिए निगरानी का काम करते हैं। ओवरऑल देखा जाए तो बांग्लादेश के पास उतनी ज्यादा मिलिट्री पावर नहीं है जिससे भारत पर ये कभी किसी भी तरीके का अटैक कर सकते हैं। लेकिन अगर पाकिस्तान या फिर चीन का सपोर्ट मिलता है और इनकी जो अपोजिशन पार्टी है वो वाकई हमेशा से ही एंटी इंडिया रही है, जहां ये कुछ करते हैं तो डेफिनेटली भारत पर इसका इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा। वहीं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो बांग्लादेश के अंदर माइनॉरिटीज या फिर कहें हिंदुओं को लेकर के जो हमले हो रहे हैं इस पर अमेरिका का रिएक्शन सामने आ चुका है। अमेरिका भी इस बात को मान चुका है कि बांग्लादेश में शेख हसीना के इस्तीफे के बाद जो अल्पसंख्यक हैं उनके ऊपर हमले तेजी से होने शुरू हो चुके हैं, जिसके बाद अमेरिका ने कहा कि हम इस बात से बहुत ज्यादा चिंतित हैं जहां पर अल्पसंख्यकों के साथ इसी के साथ उनके जो धर्म स्थल हैं उन पर लगातार हमले किए जा रहे हैं। माइनॉरिटीज की महिलाएं हों, बच्चे हों, पुरुष हों, सभी के साथ उस तरीके का दुर्व्यवहार देखने को मिल रहा है जिसके बारे में आज से पहले कभी कल्पना भी नहीं की गई थी। यकीन नहीं होता कि ये वही बांग्लादेश है जो कभी भारत का अच्छा पड़ोसी देश था, जो अच्छा मित्र कहा जाता था, वो आज इस तरीके की हरकत करना शुरू कर चुका है। वहीं इस चीज़ को लेकर के भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर का भी रिएक्शन सामने आ चुका है, जहां पर भारत सरकार ने बांग्लादेश के भारतीय समुदाय संपर्क किया और कहा कि करीब उन्नीस हजार भारतीय बांग्लादेश के अंदर मौजूद हैं, इन्हें किसी भी हालत में भारत वापस लाया जाए। फिलहाल इस चीज़ को लेकर के जो अमेरिका का रिएक्शन है शायद कुछ लोगों को हजम ना हो, क्योंकि पीएम शेख हसीना पहले ही इस बात का अंदेशा दे चुकी कि जिस तरीके की हरकत बांग्लादेश के अंदर कुछ समय बाद होने वाली है, इसके पीछे किसी एक पश्चिमी देश का हाथ है और पश्चिमी देश कौन है इसके बारे में सबको पता है, क्योंकि अमेरिका ने डिमांड की थी कि हमें एक आप मिलिट्री बेस बनाने की परमिशन दे दें और इसके पीछे कारण ये है कि भारत के आस पड़ोस में आपको किसी भी देश के अंदर कोई भी ऐसा मिलिट्री बेस नहीं मिलेगा जो कि अमेरिका का हो और अमेरिका चाहता है कि इस पर्टिकुलर रीजन में अमेरिका अपनी पकड़ मजबूत कर सके और डायरेक्टली या फिर कहें इनडायरेक्टली भारत पर भी निगरानी रखने का टारगेट था। इसीलिए बांग्लादेश को वार्निंग दी जाती है कि हम म्यांमार का कुछ हिस्सा लेकर के, बांग्लादेश का कुछ हिस्सा लेकर के यहाँ पर एक नई क्रिश्चियन कंट्री बना सकते हैं। अगर आप इसके पीछे का हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट देखेंगे तो पाएंगे कि जब भारत ने बांग्लादेश को आज़ादी दिलाई थी तब भारत ने नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के साथ हट करके रशिया के साथ हाथ मिला लिया ताकि हम बांग्लादेश को आज़ाद कर सकें, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे लोग भारत के अंदर घुसना शुरू कर चुके थे। ऑलरेडी भारत के अंदर उस समय कई दिक्कतें थी और हम दूसरे लोगों को अपने देश के मिनिमम रिसोर्स के साथ कैसे मैनेज करते हैं, ये बड़ा चैलेंज भारत के सामने था। इसीलिए फैसला किया गया कि हम बांग्लादेश को आज़ादी दिलाएंगे। और वो समय भारत के लिए बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग था, क्योंकि पाकिस्तान से भी भारत के ऊपर हमले हो सकते थे, चीन से भी हमला हो सकता था। वहीं पाकिस्तान का खुल करके समर्थन अमेरिका कर रहा था और अमेरिका भी बे ऑफ बंगाल के आसपास पहुंच चुका था और तब तक भारत ने बांग्लादेश को पूरी तरीके से लगभग आज़ादी दिला दी थी। अदरवाइज भारत और अमेरिका के साथ डायरेक्टली यहाँ पर भिड़ंत हो जाती और दोनों देशों की सेनाएं आपस में यहाँ पर बड़े युद्ध की तरफ आगे बढ़ने वाली थी। लेकिन रशिया के सपोर्ट से चाइना ने यहाँ पर ज़्यादा इंटरफेयर नहीं किया और भारत को एक रास्ता मिल गया बांग्लादेश को आज़ादी दिलाने का। शायद इसी बात की खुन्नस आज लोग निकाल रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर खुशी मनाई जा रही है, लेकिन शायद ये चीज़ें ज़्यादा दिन तक टिकने वाली नहीं है, क्योंकि अब भारत पहले जैसा नहीं रहा है। अब हमारी डिप्लोमेसी पहले से और ज़्यादा स्ट्रांग हो चुकी है। जल्द ही इस प्रॉब्लम को लेकर के बड़े सॉल्यूशंस निकाले जाएंगे। और हमें दुख है इस चीज़ का कि हमारे वो भाई जो बांग्लादेश के अंदर फंसे हैं उनके साथ इस तरीके का अत्याचार हो रहा है, लेकिन इस समय हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते। बस भगवान से प्रार्थना है कि जल्द ही ये सारी चीज़ें सॉल्व हों और हमारे देश के लोग सुरक्षित हमारे देश के अंदर वापस आ जाएं। क्या कुछ कहना है आपका इस पर हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। यदि आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो उन्हें लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।